एंड्रॉयड 18 एक फिक्शनल कैरेक्टर है dragon ball Z anime और मांगा सीरीज में। उसका असली नाम लैजुलाई है, लेकिन उसने एंड्रॉयड 18 का नाम अपने एंड्रॉयड बनने के बाद अडॉप्ट किया। एंड्रॉयड 18 और उसके भाई एंड्रॉयड 17 डॉक्टर गेरो के द्वारा बनाए गए एंड्रॉइड्स हैं। एंड्रॉयड 18 एक पावरफुल फाइटर है और सेल सागा के दौरान उनका रोल सिग्निफिकेंट था। उसने dragon ball जेड के लेटर एपिसोड्स में जेड फाइटर्स के साथ भी लड़ाई की। एंड्रॉयड 18 की खास पहचान वो इयररिंग्स है जो उसने पहनी होती है। उनका अपीयरेंस ह्यूमन लाइक है, लेकिन वो टेक्निकली एंड्रॉयड है, जिसका मतलब है कि उसने मैकेनिकल एनहांसमेंट्स भी पाए हैं। एंड्रॉयड 18 एक स्ट्रॉन्ग एंड स्किल्ड फाइटर है और उसका character dragon ball Z series में इंपॉर्टेंट है। एंड्रॉयड 18 की कुछ और महत्वपूर्ण बातें। मैरन एंड्रॉयड 18 की कहानी में एक और इंपॉर्टेंट हिस्सा है, जिसका नाम मैरन है। एंड्रॉयड 18 का पैटी क्रिलिन है और मैरन इनका प्यारा सा बच्चा है। यह इनका जिंदगी का एक नया मोड है और dragon ball super series में इनका फैमिली लाइफ दिखाया गया। Dragon Ball Super Android 18 Dragon Ball Z के बाद भी dragon ball super series में दिखाई गई। उसने यूनिवर्स 7 के साथ किए गए टूर्नामेंट ऑफ पावर में पार्टिसिपेट किया, जहां पर उनका मार्शल आर्ट स्किल्स का इस्तेमाल किया गया। पर्सनालिटी एंड्रॉयड 18 का कैरेक्टर सीरीज में यूनिक है। वो इनिशियली विलेनस थी, लेकिन सेल सागा के बाद वो जेड फाइटर्स के साथ ज्वाइन कर गई और उनका कैरेक्टर डेवलपमेंट हुआ। उसका एटीट्यूड कूल और कंपोज होता है, लेकिन वो अपने लव्ड वंस के लिए बहुत केयरिंग है। एबिलिटीज एंड्रॉयड 18 की एबिलिटीज में सुपरह्यूमन स्ट्रेंथ, स्पीड और एनर्जी ब्लास्ट शामिल हैं। वो की सामान्य इंसान से कहीं ज़्यादा पावरफुल है और उनका मार्शल आर्ट्स एक्सपर्टीज भी किसी भी ओपोनेंट के लिए खतरनाक होता है। एंड्रॉयड 18 एक आइकॉनिक dragon ball character है, जिसका रोल सीरीज में इंपॉर्टेंट रहा है और फैंस के लिए मेमोरेबल है। ट्रंक्स dragon ball anime और मांगा सीरीज में एक प्रमुख कैरेक्टर है। ट्रंक्स एक सायन है, जो dragon ball जेड में पहली बार देखा गया था। उसका पूरा नाम फ्यूचर ट्रंक्स है। कुछ महत्वपूर्ण बातें ट्रंक्स के बारे में यह है। फ्यूचर ट्रंक्स ट्रंक्स का पहला अपीयरेंस dragon ball जेड के एंड्रॉयड सागा में होता है, जब वो अपने डिस्टोपियन फ्यूचर से प्रेजेंट टाइमलाइन में आता है। वहां वो अपने अर्थ के बचाव के लिए आया होता है, जहां पर एंड्रॉइड्स और सेल नामक विलन छा गए थे। सायन ब्लड ट्रंक्स एक सायन है, जिसका अर्थ होता है कि उसमें super saiyan की शक्ति होती है।
उसने अपनी क्षत्रिय शक्तियों का इस्तेमाल अपने दुश्मनों पर किया है। टाइम ट्रैवल। ट्रंक्स के पास एक टाइम मशीन होती है, जिसकी मदद से वो प्रेजेंट से फ्यूचर और फ्यूचर से प्रेजेंट टाइमलाइन में जा सकता है। यह टाइम ट्रैवल उनके लिए एक महत्वपूर्ण प्लॉट पॉइंट है। अपीयरेंस। ट्रंक्स का डिस्टिंक्टिव लुक होता है। उसके वायलेट कलर्ड हेयर और पर्पल जैकेट के साथ की गई स्टाइलिंग उन्हें अलग बनाता है। Future Trunks vs Kid Trunks. Dragon Ball Z में दो अलग अलग ट्रंक्स कैरेक्टर्स हैं, फ्यूचर ट्रंक्स और present Trunks. Future Trunks dystopian future से आता है, जबकि प्रेजेंट ट्रंक्स का जन्म प्रेजेंट टाइमलाइन में होता है। फ्यूचर ट्रंक्स की ग्रोथ। फ्यूचर ट्रंक्स अपने सैफा के दौरान काफी हद तक विकसित होते हैं। वो super Saiyan, super Saiyan 2 और सुपर सायन रेज की स्थिति में आते हैं। Role in Dragon Ball Super. Future Trunks Dragon Ball Super में भी वापस आते हैं, जब वो एक और खतरनाक विलन ज़मासु के खिलाफ लड़ते हैं। यह कुछ महत्वपूर्ण बातें ट्रंक्स के बारे में हैं। अगर आपको और अधिक जानकारी चाहिए तो आप dragon ball anime और मांगा देखकर या पढ़कर उनके एडवेंचर्स के बारे में अधिक जान सकते हैं। मेजन बू dragon ball जेड में एक प्रसिद्ध विलन है। यह एक शक्तिशाली और अमर विलन है जो कि कई रूपों में प्रकट होता है। उसका प्राथमिक रूप फैट बू था, जो प्यारा और भोलापन भरा था। उसके बाद उसका रूप बदलता रहा, जैसे सुपर बू और किड बू। मेजन बू की शक्ति कई प्रकार की थी, जैसे कि शक्ति का धारण करके किसी को अपनी गुलाम बनाना, रेजनरेटिव हीलिंग पावर और बुराई से अच्छाई की तरफ पलटना। उसका मुख्य उद्देश्य लोगों को नुकसान पहुंचाना और दुनिया को तबाह कर देना था। dragon ball जेड में उसके साथ के युद्ध और goku, वेजिटा और उनके दोस्तों के बीच के युद्ध के किस प्रसिद्ध है। मेजन बू के और कुछ महत्वपूर्ण बातें। फैट बू और मिस्टर सेटन की दोस्ती। जब फैट बू दुनिया पार आया तो उसका दिल अच्छा था और उसने मिस्टर सेटन हरक्यूल से दोस्ती की। मिस्टर सेटन ने आस्को बी नाम दिया और उनकी दोस्ती काफी महत्वपूर्ण था। ईवल बू का जन्म फैट बू के अंदर के शैतानी भावनाओं का परिणाम ईवल बू के रूप में दिखा। यह पलायन करके सुपर बू बना, जो कि अधिक शैतानी और खतरनाक था। किड बू और दुनिया का खात्मा। किड बू मेजन बू का सबसे अंतिम रूप था। यह अत्यंत खतरनाक था और दुनिया को तबाह करने की कोशिश करता था। इसके लिए goku और वेजिटा ने मिलकास की सहायता ली और किड बू को हराया। मेजन बू का पुनर्जन्म। dragon ball जेड के अंत में फैट बू को पुनर्जन्म मिला और वो एक सामान्य इंसान की तरह जीवन बिताने लगा।
इससे वो एक प्यारा और दोस्ताना व्यक्ति बन गया। मेजन बू एक मुख्य विलियन है, लेकिन उसका कैरेक्टर डेवलपमेंट और उसके साथ के किस dragon ball जेड सीरीज के लिए महत्वपूर्ण है। Dragon ball super ब्रॉली एक popular dragon ball anime movie है जो 2018 में रिलीज ही थी। इस मूवी में ब्रॉली नाम के एक पावरफुल सायन कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया, जिसका डिजाइन और बैकस्टोरी dragon ball जेड के ओरिजिनल ब्रॉली से अलग था। इस मूवी में goku, वेजिटा और ब्रॉली के बीच एक एपिक बैटल दिखाया गया, जिसमें ब्रॉली ने अपनी बिहार टका दिखाए। मूवी में goku और वेजिटा नई फॉर्म्स super saiyan ब्लू में अकेले या मिलकर ब्रॉली से लड़ते हैं। Dragon ball super ब्रॉली ने नए ब्रॉली को dragon ball कैनन में शामिल किया और उसके ओरिजिन स्टोरी को एक्सप्लोर किया। यह मूवी dragon ball फैंस के लिए एक थ्रिलिंग एक्सपीरियंस थी और ब्रॉली को एक प्रोमिनेंट कैरेक्टर बना दिया dragon ball यूनिवर्स में। Dragon ball super Broly movie में एक और इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट यह था कि इसमें dragon ball जेड सीरीज के कंटिन्यूटी में कुछ चेंजेस और रीटकिन्स रेट्रोएक्टिव कंटिन्यूटी चेंजेस किए गए। यह movie dragon ball super series का हिस्सा है और इसमें dragon ball जेड के इवेंट्स को रीडिफाइन किया गया। इस मूवी में goku और वेजिटा के चाइल्डहुड मेमोरीज को दिखाया गया, जिसमें इनका इंटरैक्शन ब्रॉली से हुआ था। यह एक नया ट्विस्ट था जो original dragon ball Z series में नहीं था। इस मूवी में goku और वेजिटा के चाइल्डहुड मेमोरीज को दिखाया गया, जिसमें इनका इंटरैक्शन ब्रॉली से हुआ था। यह एक नया ट्विस्ट था जो original dragon ball Z series में नहीं था। Overall dragon ball super Broly एक action packed visually stunning movie थी जो dragon ball यूनिवर्स में एक नया डायमेंशन लाए और फैंस को एक एक्साइटिंग एडवेंचर ऑफर किया। Dragon ball गोहान एक फिक्शनल कैरेक्टर है dragon ball मांगा और anime सीरीज में। गोहान goku और चीची के बेटे हैं। उसका पहला अपीयरेंस dragon ball जेड में हुआ था। गोहान एक इंटेलिजेंट और जेंटल कैरेक्टर है। उसका कैरेक्टर डेवलपमेंट सीरीज के साथ बढ़ता है। जब वो बच्चा था तो वो एक शाय और बुकिश चाइल्ड था, लेकिन जब वो बड़ा तो उसने पावरफुल फाइटर भी बन गया। गोहान का एक iconic moment dragon ball Z में इनका सुपर सायन टू ट्रांसफॉर्मेशन था जब वो सेल को हराया। उसका कैरेक्टर dragon ball super में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। गोहान फैंस उसके ब्रेवरी और डेडिकेशन के लिए उनको पसंद करते हैं। गोहान की कुछ और इंटरेस्टिंग बातें। ग्रेट साइमन गोहान का एक यूनिक ऑल्टर ईगो है ग्रेट साइमन।
जब वो हाई स्कूल में था तो वो एक सुपर हीरो की तरह मास्क पहनकर क्रिमिनल्स से लड़ता था। इस कैरेक्टर से कॉमेडी भी जुड़ी ही थी, जो dragon ball जेड में काफ़ी एंटरटेनिंग थी। स्कॉलर और फाइटर, गोहान एक स्कॉलर भी है। उसने अपनी स्टडीज को कभी भी इग्नोर नहीं किया और वो एक वेल एजुकेटेड पर्सन है। लेकिन जब दुनिया को डेंजर में होता है, तब वो अपनी फाइटिंग स्किल्स का भी सहारा लेता है। फैमिली मैन, गोहान फैमिली के लिए बहुत डेडिकेटेड है। उसका रिलेशनशिप goku, चीची, गोटन और विडल के साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वो अपने लव्ड वंस के लिए हमेशा रेडी है कुछ भी करने के लिए। Mister Gohan dragon ball Z में गोहान एक पावरफुल ट्रांसफॉर्मेशन भी एक्सपीरियंस करता है, जिसे मिस्टर गोहान कहते हैं। इस ट्रांसफॉर्मेशन में उसका लेटेंट पोटेंशियल अनलॉक होता है और वो सुपर बू के साथ एक एपिक बैटल लड़ता है। गोहान dragon ball सीरीज का एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, जिसका कैरेक्टर आर्क और एवोल्यूशन फैंस को पसंद आता है। पिकोलो dragon ball जेड नामक anime और मांगा सीरीज में एक प्रमुख किरदार है। वो एक नमेकियन है जो एक अलग प्रकार के ह्यूमनॉइड जाति से है और वो अर्थ पर आया था अपने शक्तियों को इस्तेमाल करने के लिए। कुछ मुख्य बातें पिकोलो के बारे में हैं। नमेकियन जाति, पिकोलो एक नमेकियन है जो अपनी जाति के अन्य सदस्यों से अलग है। नमेकियंस धरती पर अलग अलग कामों के लिए उपयोग करते हैं, जैसे कि शक्ति डट है, सुरक्षा प्रदान करते हैं और शक्तियों को मिलाकर और भी शक्तिशाली बने हैं। दूसरे नमेकियंस से जुड़ना, पिकोलो का असली नाम पिकोलो नहीं था। पहले उसका नाम कामी था, लेकिन जब वो एक साथ अपने दूसरे अंश यानी कि नेल और कामी के साथ मिल गया तो उनका नाम पिकोलो बना। ड्रैगन बॉल्स और ड्रैगन बॉल्स की रक्षा, पिकोलो ने ड्रैगन बॉल्स की रक्षा की और बाद में अनहोंग ने उनको फिर से बनाया। ड्रैगन बॉल्स का उपयोग जेड फाइटर्स के लिए सहायक होता था, क्योंकि ये उनको ड्रैगन शेनरॉन को ब्यूलिन में मदद करते जो थ्री इच्छाएं पूरी कर सकता था। मार्शल आर्ट्स एक्सपर्ट पिकोलो एक कुशल युधिष्ठिर था और उन्होंने अपनी शक्ति को सुधारने के लिए मार्शल आर्ट्स की प्रतिष्ठा भी हासिल की। उनका दिखाया गया कि युद्ध करने का तरीका dragon ball जेड में कई बार महत्वपूर्ण था। जेड फाइटर्स का साथी पिकोलो ने जेड फाइटर्स के साथ मिलकर की सारी जानलेवा पराक्रम किए और एनहोंग ने दुनिया की सुरक्षा में बड़ी भूमिका निभाई। वो goku, गोहान, वेजिटा और दूसरे जेड फाइटर्स के साथ टीम में काम करते थे। यह कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं पिकोलो के बारे में। वो dragon ball जेड में एक प्रमुख किरदार दी और उनका योगदान सीरीज के सफलता में महत्वपूर्ण था।
फ्रीजर एक पावरफुल एलियन विलन है, जिस dragon ball जेड के मेन प्रोटैगनिस्ट goku और उसके फ्रेंड्स के साथ बैटल करना पड़ता है। फ्रीजर का अपीयरेंस ह्यूमनॉइड होता है, लेकिन उसका ट्रू फॉर्म एक पावरफुल ट्रांसफॉर्मेशन में होता है। उसका कैरेक्टर dragon ball जेड की अर्ली सागाज में इंट्रोड्यूस हुआ था और वो एक रूथलेस टायरेंट है, जिसका गोल यूनिवर्स को कॉन्कर करना होता है। फ्रीजर के special powers energy blasts, transformations और सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ से जुड़ी होती है। उसका character dragon ball Z series का एक आइकॉनिक एंटागनिस्ट है। फ्रीजर के कैरेक्टर के कुछ और interesting facts. Power levels, Freezer अपने मल्टीपल ट्रांसफॉर्मेशंस में पावर लेवल को इंक्रीज कर सकता है। उसका final form Freezer's 100% full power के रूप में एक एक्सट्रीमली पावरफुल विलन बनाता है। प्लैनेट वेजेटा, फ्रीजर ने प्लैनेट वेजेटा को डिस्ट्रॉय किया था, जिसमें सायन रेस रहती थी, क्योंकि वो साइंस को एक पोटेंशियल थ्रेट मानता था। Golden Freezer, Dragon Ball Z के लेटर सागाज में फ्रीजर एक नया ट्रांसफॉर्मेशन गोल्डन फ्रीजर में आता है, जिसमें वो और भी पावरफुल हो जाता है। Nemesis of Goku, Freezer Goku के एक बड़ा राइवल है। इनका एपिक बैटल प्लैनेट नमेक पार हुआ था, जिसमें goku ने अपनी सुपर सायन ट्रांसफॉर्मेशन दिखाई थी। रेजरेक्शन एफ, फ्रीजर को Dragon Ball Z Resurrection F movie और dragon ball super series में दोबारा जिंदा किया गया था और वो फिर से goku के साथ टक्कर में आया। फ्रीजर एक iconic Dragon Ball Z villain है, जिसका कैरेक्टर डेवलपमेंट और एपिक बैटल्स anime और मांगा फैंस के लिए यादगार है। Vegeta Dragon Ball Z anime और मांगा में एक फिक्शनल कैरेक्टर है। वो एक पावरफुल सायन वॉरियर है और इनिशियली goku का राइवल था, लेकिन बाद में इनका दोस्त बन गया। वेजेटा का रियल नेम प्रिंस वेजेटा है और वो प्लैनेट वेजेटा का प्रिंस था, जिस फ्रीजर ने डिस्ट्रॉय किया था। वेजेटा एक एरोगेंट और प्राइडफुल कैरेक्टर है, लेकिन उसका कैरेक्टर डेवलपमेंट ओवर टाइम उसको एक हीरो बनाता है। उसका सिग्नेचर मूव फाइनल फ्लैश बहुत पावरफुल है। Dragon ball Z series में वेजेटा की जर्नी सायन सागा से लेकर मेजन बू सागा तक फैंस के लिए मेमोरेबल रही। वेजेटा की कहानी dragon ball जेड के बाद भी कंटिन्यू हुई। Dragon ball super series में वेजेटा ने अपने पावर्स को और डेवलप किया और उनका कैरेक्टर ग्रोथ देखा गया।
वो super Saiyan blue SSB form में भी लड़ने लगे, जो कि एक एडवांस सायन ट्रांसफॉर्मेशन है। वेजेटा की फैमिली में उसका वाइफ बुल्मा है और उनका एक बेटे है जिसका नाम ट्रंक्स है। वेजेटा अपने परिवार के लिए भी बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्टिव है। वो अपनी प्राइड पर भी कभी कभी फोकस करते हैं, लेकिन उसने अपने फ्रेंड्स और अर्थ के लिए कई बार जान की कुर्बानी भी दी। dragon ball जेड और dragon ball super में वेजिटा एक ही कैरेक्टर रहा है और उनकी बैटल्स और कैरेक्टर डेवलपमेंट उनको anime फैंस के लिए एक आइकॉनिक कैरेक्टर बने हैं। goku dragon ball मांगा और anime सीरीज का एक प्रमुख कैरेक्टर है। उसका असली नाम ककरोट है और वो सायन रेस से है। goku अर्थ पार बचपन से रहा और मार्शल आर्ट्स में माहिर बना। उसका सबसे प्रमुख लक्ष्य ड्रैगन बॉल्स को इकट्ठा करके ड्रैगन शेनरॉन से चाहे वो कुछ भी हो, पूरा करने की कोशिश करना होता है। goku एक पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट है और कई बार दुनिया को खतरे से बचाने में मदद करता है। Dragon Ball Z, Dragon Ball Super जैसे सीरीज में उसकी एडवेंचर्स दिखाई गई है। goku के बारे में और भी कुछ महत्वपूर्ण बातें। ट्रांसफॉर्मेशंस goku के कई प्रकार के ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, जैसे कि super Saiyan, super Saiyan blue और अल्ट्रा इंस्टिंक्ट। ये ट्रांसफॉर्मेशंस उसके पावर और स्पीड को बढ़ाते हैं। दोस्ती goku के दोस्त हैं, जैसे कि वेजिटा, क्रिलिन, बुल्मा और गोहान। उनका साथ उनकी एडवेंचर्स में महत्वपूर्ण होता है। Martial arts Goku martial arts का एक माहिर है और उन्होंने मास्टर रोशी, किंग काई और विस से ट्रेनिंग ली है। विलन्स goku के साथ के दुनिया के खतरनाक विलन्स हैं, जैसे कि फ्रीजर, सेल, मेजन बू और बीरस। अंश लड़ते हुए goku ने दुनिया को बचाया है। फैमिली goku की फैमिली में उनकी वाइफ चीची और दो बच्चे गोहान और गोटन हैं। goku dragon ball series का एक आइकॉनिक कैरेक्टर है और उनकी कहानी मार्शल आर्ट्स, दोस्ती और दुनिया को बचाने की कोशिश के आसपास घूमती है।